हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। आज उत्तराखंड लोक सेवा आयोग द्वारा उप निरीक्षक नागरिक पुलिस अभिसूचना गुल्म नायक पीएसी आईआरबी एवं अग्निशमन द्वितीय अधिकारी परीक्षा 2024 के संबंध में यहाँ पर नोटिफिकेशन जारी किया है, विज्ञप्ति जारी की है, जिसमें सूचित किया जाता है कि उप निरीक्षक नागरिक पुलिस अभिसूचना गुल्म नायक अग्निशमन द्वितीय अधिकारी परीक्षा 2024 के रिक्त 222 पदों पर हेतु 222 पदों हेतु प्रकाशित विज्ञापन 31 जनवरी 2024 के सापेक्ष पात्र अभ्यर्थियों से ऑनलाइन आवेदन पत्र 20 फरवरी तक आमंत्रित किए गए थे। उक्त के अतिरिक्त उक्त के उक्त विज्ञापन के अति महत्वपूर्ण निर्देश के बिंदु संख्या पाँच के अनुसार ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि 20 फरवरी 2024 तक आवेदन प्रक्रिया पूर्ण करने वाले अभ्यर्थियों को अंतिम अवसर प्रदान करते हुए अपने ऑनलाइन आवेदन पत्र में की गई प्रविष्टियों में प्रविष्टियों में संशोधन, परिवर्तन, एडिट एवं करेक्शन किए जाने के लिए एक बार आयोग की website P S K dot U K dot G O V dot in पर ऑनलाइन एडिट विंडो का लिंक 26 फरवरी से 6 मार्च तक खोला गया जाएगा। अभ्यर्थी विस्तृत जानकारी हेतु आयोग की website P S K dot U K dot G O V dot in से अवलोकन अवश्य करें। तो यहाँ पे एडिट जि, जिस भी कैंडिडेट का एसआई का फॉर्म भरा है और इसमें एडिट और करेक्शन विंडो खुल चुकी है, खुलेगी जो 26 से 6 मार्च 2024 तक खुली रहेगी। तो सभी कैंडिडेट इसमें अपना ऑनलाइन फॉर्म में एडिट एवं करेक्शन कर सकते हैं। उपनिरीक्षक नागरिक पुलिस अभिसूचना गुल्म नायक अग्निशमन द्वितीय अधिकारी परीक्षा 2024 के संबंध में यहाँ पे सबसे पहले प्रोसेस दिया गया है। 26 से 26 फरवरी से 6 मार्च 2024 तक ये विंडो ओपन रहेगी, ऑनलाइन एडिट विंडो। सबसे पहले एडिट एवं करेक्शन हेतु लिंक की समयावधि जो रहेगी ये 10 दिन की रहेगी। जिन कैंडिडेट्स द्वारा आवेदन प्रक्रिया पूर्ण कर लिए केवल वही अभ्यर्थी अपने ईमेल आईडी और लॉगिन पासवर्ड से लॉगिन कर सकते हैं और लॉगिन करने के पश्चात अभ्यर्थी विज्ञापन के शर्तानुसार अपने भरे हुए डाटा में मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी को छोड़कर आवश्यकता अनुसार संशोधन कर पाएंगे। अभ्यर्थियों को ऑनलाइन आवेदन पत्र में एडिट एवं करेक्शन प्रक्रिया पूर्ण करनी होगी, जिसके पश्चात आवेदन पत्र में डाटा अपडेट हो सकेगा। एडिट और करेक्शन की प्रक्रिया पूर्ण होने के पश्चात एडिटेड डेटा ही अंतिम माना जाएगा और अभ्यर्थी द्वारा श्रेणी उपश्रेणी में परिवर्तन किए जाने पर अभ्यर्थी को परिवर्तित श्रेणी उपश्रेणी का शुल्क विज्ञापन की शर्तों के अनुसार ही देय होगा। तो ये यहाँ पे हमने नोटिफिकेशन पढ़ा, या जो अभी हाल ही में उप निरीक्षक नागरिक पुलिस अभिसूचना गुल्म नायक पदों के लिए यहाँ पे विज्ञापन जारी किया गया। 222 पदों के लिए एसआई का नोटिफिकेशन। इसमें आप एडिट विंडो एडिट कर सकते हैं आप अपने फॉर्म में। तो ये था आज की नोटि ये था आज का notification. Thanks for watching video. नमस्कार।